लगता है एपल के तरफ से 2021 में आइफोन 13 नहीं बलकि आइफोन 12S सीरीज देखने को मिलने वाला है ये बात काफी सारे लीक सोर्स ने मेंशन किया है बट एपल से इसे रिलेटेड अभी तक कुछ सुनने नहीं मिला है इस मामले में मिंग्ची को ने काफी पहले ही 2020 में कहा था कि 2022 में आइफोन सीरीज में परिस्कूप कैमरा देखने को मिलेगा हमारे पास इस बात का कंफरमेशन है कि 2021 में एपल के तरफ से चार आइफोन मॉडल से लाँच होंगे सेप्टेमर में और अभी कॉंपेटिशन में एस 21 सीरीज और वन प्लस नाइन सीरीज है आइफोन 13 के लिए इमेजिन एस 21 अल्ट्रा जिसमें इतना अच्छा डिस्पले है पेरिस्कूप कैमरा है वर्ल्स बेस्ट जूम है वर्ल्स बेस्ट डिजाइन है पॉसिबली और वन प्लस नाइन में भी काफी अच्छा अपग्रेड देखने को मिलने वाला है अभी इन सब के बीच आइफोन आइफोन में जो कैमरा सेटप है वो भी सेम ट्रिपल कैमरा सेटप है अगर आइफोन 13 वही बड़ा नौच वही सेम ट्रिपल कैमरा सेटप और विदाउट परिसकूप कैमरा के साथ लॉंच होगा तो लोग इस बात से खुश नहीं होंगे क्यूंकि इसी प्राइज रेंज में भी डिजाइन को छोड़के ज्यादा कुछ अपग्रेड देखने नहीं मिला था कंपेर्ट व आइफोन 11 सीरीज सो मेभी एपल 2021 में आइफोन 12S लॉंच करेगा एंड 2022 में हमें आइफोन 13 देखने को मिलेगा वित इंप्रूवड नौच एंड परिसकूप कैमरा और जो साइज और डिजाइन बिल्कुल आइफोन 12 सीरीज जैसा ही होगा सिर्फ थीन बड़े चेंजेश देखने को मिलेंगे 120 हर्ड ल्टी पी ओ डिस्पले सपोर्ट होगा मतलब अदाप्टी रिफ्रेश रेट अंडर डिस्पले टाइडी इंट्रेड्यूस होने वाला है एंड अल्ट्रावाइड लेंज के लिए जो अभी शिर्फ एफ 2.4 का है विचीज अ मैसिव इंप्रोव्मेंट सो लो लाइट कंडिशन में ब्राइट और डीटेल अल्ट्रावाइड शॉर्ट से लिए जा सकते हैं कैमरा वही से में ट्रिपल कैमरा सेट अप होगा नो चेंज अ बट कैमरा मॉडिल में थोड़ा चेंज होगा सारे लेंश जो हैं वह एक सिंगल साफार ग्लास में कवर्ड होंगे इस इंप्रूब्स ओवरॉल लुक अफ दे कैमरा मॉडिल एंद लेंश भी स्क्रैच से बचे रहेंगे स्टोरेज में 1TB आइफोन 13 की बात चल रही थी ब आइफोन की चर्चा भी काफी पहले से हो रही है एपल ने बॉक से चाजर भी निकाल दिया है और मैक से चाजर भी इंट्रीज कर दिया है और का जा रहा है कि 2019 में हमें अट लीस्ट एक आइफोन पॉर्ट लेस से देखने को मिलेगा जिसमें चाजिंग पोर्ट नहीं होग एंड शिर्फ वायरलेस चाजिंग सपोर्ट होगा बस एंड प्रो या फिर प्रो मैक्स मॉडल होगा पॉटलेस लास्टली रूमर्स ऐसे भी चल रहे हैं कि चारो मॉडल्स में लाइडर सेंसर देखने को मिल सकता है जो हमें डूएल सीरीज में सिर्फ प्रो और प्रो मैक्स मॉडल में देखने को मिला था यह जस्त रूमर होगा क्योंकि अगर चारो मॉडल्स में लाइडर सेंसर इंट्रिउस कर दिया तो स्टैंडर और प्रो मॉडल में ज्यादा कुछ डिफरेंस बचेगा नहीं तो यह जो प्रोबैबली रूमर ही है ऐसा कुछ होगा नहीं शायद आज के लिए बस इतना ही फोर मोर आइफोन 13 और आइफोन 2 लस इन्फो वाच्व माई प्रीवेस वीडियो जो रेगुलर अपडेट्स आते रहेंगे डोंट वरी आपको सिर्फ सब्सक्राइब करके जाना है बस बाकी मैं जैन्यूल लेक्स आपको प्रोवाइड करता रहूंगा थैंक्स पर वाचिंग एंड एंड याची गाइस इन नेक्स रूम